क्या आपको भी बार बार इन्फेक्शन हो जाता है? नीचे के भाग में खुजली, इरिटेशन, जलन, रिलेशन के बाद जलन, रिलेशन के समय पे दर्द होना, या फिर आपको पेट में बहुत ज़्यादा, नीचे पेड़ों के भाग में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, खिंचाव होता है, बार बार यूरिन जाना पड़ता है, यूरिन में जलन वगैरह होता है, या फिर आपको वहाँ पे मिड साइकिल स्पॉटिंग हो जाती है, मिड साइकिल ब्लीडिंग हो जाती है, रिलेशन रखने के बाद ब्लीडिंग हो जाती है, ऐसे कोई सिम्टम हो तो उसके लिए आपको थोड़ा सा चौकन्ना हो जाना ज़रूरी है, क्योंकि ये अच्छे सिम्टम नहीं है। ये सिम्टम है PID के, ये सिम्टम है आपके इन्फेक्शन के। और यदि इन्फेक्शन और PID ट्रीट नहीं हुई तो आपके पेल्विक एरिया में एडिशंस हो जाते हैं, यानी कि ओवरी, यूट्रस, ट्यूब एक दूसरे के साथ चिपक जाते हैं। आपकी फेलोपियन ट्यूब बंद होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा 70 टू 80% बढ़ जाते हैं। तो बहुत सारे ऐसे केस होते हैं जहाँ पे जिसको बार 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 इन्फेक्शन होता है, उसकी treatment करते हैं, एंटीबायोटिक लेते हैं, कुछ दिन ठीक होता है, फिर इन्फेक्शन हो जाता है, फिर ठीक होता है, फिर इन्फेक्शन हो जाता है। तो उस केस में उसकी प्रेगनेंसी रुक पाना भी मुश्किल है, क्योंकि यदि आपका इन्फेक्शन रहेगा तो आपकी वजाइनल पीएच भी अल्टर रहेगी, हस्बैंड के जो सेल्स होंगे वो वहीं पे मर जाएंगे, ऊपर फेलोपियन ट्यूब तक जा ही नहीं पाएंगे। तो इन्फेक्शन होगा तो आपकी प्रेगनेंसी रुकने में वैसे भी दिक्कत आएगी। और दूसरा, यहाँ पर आप छः महीने, एक साल, दो साल प्लान करते फिर भी प्रेगनेंसी ना रुके तो तुरंत ही फेलोपियन ट्यूब का टेस्ट करो, आपकी फेलोपियन ट्यूब बंद होने की संभावना यहाँ पे बहुत ही हाई है। तो इन्फेक्शन ओवरऑल आपकी जो फर्टिलिटी है उसको बहुत ही कम करता है और आपकी बॉडी में भी ये बहुत सारे सिम्टम देगा, अनप्लेजेंट सिम्टम जो आपको परेशान करेगा, जो बार बार होता रहेगा। तो ये सारी ऐसे केसेस है जहाँ पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे थे, बहुत ही ज़्यादा पेशेंट को ये दिक्कत होती है, तो हमने सोचा कि आज इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बना दिया जाए। यहाँ पर हम बात करेंगे आपको कैसे पता चलेगा कि ये इन्फेक्शन है, ये नॉर्मल डिस्चार्ज नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे ये भी पूछते हैं कि मुझे डिस्चार्ज आता रहता है, पूरा महीना मुझे डिस्चार्ज आता है। तो जो डिस्चार्ज का आना नॉर्मल है और वहाँ पे कब बोला जाएगा कि आपको इन्फेक्शन है, कब आपको इन्फेक्शन के लिए टेस्ट कराने पड़ेंगे और कौन-कौन से टेस्ट कराए, यदि इन्फेक्शन है तो कौन-कौन सी मेडिसिन ले, क्योंकि आप अकेले मेडिसिन लेंगे वो काफ़ी नहीं है, यहाँ पर हस्बैंड को भी साथ में लेनी पड़ेगी, क्योंकि 50% केस में ये गलती होती है कि इन्फेक्शन की treatment अकेली वाइफ लेती है, हस्बैंड treatment नहीं देते या नहीं लेते हैं। फिर वहाँ पे एक बार वाइफ का treatment किया, ठीक हो गया, फिर रिलेशन रखा, फिर से इन्फेक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे दोनों को कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन लेनी चाहिए, यदि आप प्लान कर रहे हैं इन्फेक्शन के साथ तो कौन-कौन सी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना चाहिए, वो सारी बातों का डिस्कशन इस वीडियो में हम करने वाले हैं फ्रेंड।
आखिरी तक जुड़े रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं इन्फेक्शन या PID की क्या क्या कारण हो सकते हैं और उसकी treatment हम कैसे करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कारण के बारे में, कौन कौन से ऐसे कारण होते हैं जिसके चलते आपको इन्फेक्शन होने की संभावना बढ़ जाती है। सबसे पहला कॉमन कारण ये है कि यदि आप पब्लिक टॉयलेट बार बार इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो ऑफिस में हो गया या कहीं किसी घर पे आप गए विजिट करने, या फिर आप कभी शादी वगैरह में गए हैं, या फिर बाहर कहीं घूमने गए हैं, कहीं पे भी आपने यदि पब्लिक टॉयलेट इस्तेमाल कर लिया या दूसरों को इस्तेमाल किया हुआ टॉयलेट आपने इस्तेमाल कर लिया है, यदि उनको इन्फेक्शन था तो आपको तुरंत इन्फेक्शन हो सकता है। दूसरे रीज़न रहता है कि यदि आपके या फिर आपके हस्बैंड की पर्सनल हाइजीन वो मेंटेन नहीं करते हैं तो एक का इन्फेक्शन दूसरे को, दूसरे से इन्फेक्शन वहाँ पर, ये पूरी साइकिल बन जाएगी। तो यदि आप पर्सनल हाइजीन दोनों मेंटेन नहीं करेंगे तो भी बार बार इन्फेक्शन आपको होगा। तीसरा, यदि हस्बैंड या वाइफ दोनों में से किसी को डायबिटीज़ है, यदि वाइफ को डायबिटीज़ है तो उसको इन्फेक्शन होने की संभावना बढ़ जाएगी, यदि हस्बैंड को डायबिटीज़ है तो उसको इन्फेक्शन होने की संभावना बढ़ जाएगी। और जैसे मैंने आगे बताया, एक को इन्फेक्शन हुआ यानी कि दूसरे को होगा ही, तो यदि दोनों में से किसी को डायबिटीज़ है तो आपको बार बार इन्फेक्शन होगा। यदि यहाँ पर आपकी जो इम्यूनिटी वो कम है तो इम्यूनिटी कम होगी तो भी आपको बार बार इन्फेक्शन होगा। यदि आपने कोई अभी treatment ली है जिसके अंदर इन्वेजिव प्रोसीजर्स हुई है, जैसे आपने डीएनसी कराई थी या फिर आपने एचएसजी कराई है या फिर आपने कोई पेल्विक एग्जामिनेशन कराया है, यदि उसमें वहाँ पे इन्फेक्शन लगने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। यदि आपने बर्थ कंट्रोल के लिए आईयूसीडी का इस्तेमाल किया है तो वहाँ पर आपको इन्फेक्शन होने की संभावना बढ़ जाएगी। तो ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं जिसके चलते बार-बार आपको इन्फेक्शन हो जाता है। तो इन्फेक्शन को जड़ से ख़त्म करने के लिए क्या करना चाहिए, उसके लिए स्पेशली होम्योपैथिक मेडिसिन है जो एक बार एंटीबायोटिक लेने से नहीं काम चलने वाला, उसको जड़ से ख़त्म करना पड़ेगा। और जैसे मैंने बताया, यदि इन्फेक्शन आप वजाइना में हो, बाहरी भाग में खुजली, इरिटेशन, जलन कुछ है और उसको ठीक करते हैं तो वहाँ पे ही बात ख़त्म हो जाती है। लेकिन यदि इन्फेक्शन ठीक नहीं हुआ तो ऊपर वो यूट्रस तक, फेलोपियन ट्यूब तक, आपकी पेल्विस एरिया में चला जाएगा और वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा फिर आगे दिक्कत आपको हो सकती है। तो यहाँ पे मेन बात करते हैं, आपको पता कैसे चलेगा कि आपको इन्फेक्शन है, सिम्टम क्या क्या होगा बॉडी में। तो सिम्टम पहला ये आएगा कि आपको वहाँ पे नीचे के भाग में वजाइनल एरिया में खुजली, इरिटेशन, जलन ऐसा होगा। देखो, महीने में एक दो बार आपको कभी-कभी खुजली आ जाए उसको नॉर्मल गिना जाएगा, लेकिन बार-बार पूरे दिन खुजली आएगी, वहाँ पर आपको रेडनेस आ जाती है, और दाने दाने छोटे छोटे दाने निकल आते हैं, ऐसा कुछ हो तो उसको इन्फेक्शन बोलते हैं। डिस्चार्ज होगा वो आपका अल्टर हो जाएगा। बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि मुझे इन्फेक्शन है, फिर मैं पूछती हूँ कि आपको इसमें से कोई सिम्टम है तो नहीं बोलते हैं, नहीं मुझे कोई सिम्टम नहीं, सिर्फ पूरा महीना पानी आता रहता है। तो जब आप मेनोपॉजल एज नहीं आएगी तब तक पूरा महीना वाइट डिस्चार्ज आना नॉर्मल है और वो होना ही चाहिए। वो वहाँ पर आपके इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए होता है। तो वाइट डिस्चार्ज का आना नॉर्मल है, वो थोड़ा सा गाढ़ा होगा पीरियड के पहले, पीरियड के बाद में स्लाइमी डिस्चार्ज होगा, वाटरी डिस्चार्ज होगा ओव्यूलेशन टाइम पे, तो वो पूरा महीना डिस्चार्ज का जो कैरेक्टर होगा वो भी चेंज होगा। तो डिस्चार्ज आना नॉर्मल है, लेकिन डिस्चार्ज यदि येलोइश हो जाता है या फिर डिस्चार्ज आपका ग्रीनिश हो जाता है तो उसको इन्फेक्शन बोलेंगे। दही जैसा डिस्चार्ज होता है, फोदे फोदे जैसा डिस्चार्ज होता है तो उसको इन्फेक्शन बोलेंगे। तो डिस्चार्ज का कलर और उसका पैटर्न आप चेंज हुआ है तो इन्फेक्शन बोल सकते हैं। यदि इसमें से बदबू आ रही है, माइनर से स्मेल नॉर्मल है, लेकिन यदि इसमें से बदबू आ रही है, फिशी स्मेल आ रही है, अनप्लेजेंट स्मेल आ रही है तो उसको इन्फेक्शन बोला जाएगा। दूसरे इन्फेक्शन का मेन एक सिम्टम ये रहेगा कि आपको नीचे के पेड़ों के भाग में भी खिंचाव दर्द रहेगा और स्पेशली रिलेशन के दौरान आपको दर्द रहेगा। रिलेशन के दौरान या फिर उसके बाद में आपको जलन बहुत ज़्यादा होगी। काफ़ी सारे लोग मुझे बोलते हैं कि जैसे ही रिलेशन ख़त्म हो तुरंत मुझे पार्ट वॉश करने के लिए जाना पड़ेगा, इतनी ज़्यादा जलन होती है। तो जलन ज़्यादा रहेगी आपको, या फिर आपको रिलेशन के तुरंत बाद स्पॉटिंग चालू होगी या रिलेशन के दौरान फिर ब्लीडिंग चालू हो जाएगी। तो ये वहाँ पे क्रोनिक सर्विसाइटिस बोलते हैं उसको, बहुत ही वहाँ पे ज़्यादा इन्फेक्शन ऐसा बोला जाएगा। दूसरा सिम्टम ये आएगा कि आपकी फैलोपियन ट्यूब बंद हो सकती है। एक और सिम्टम ये रहता है कि आपको वहाँ पे मिड साइकिल स्पॉटिंग होगी, यानी कि पीरियड में भी रेगुलरिटी स्टार्ट हो सकती है। तो इतने सारे सिम्टम होते हैं, यदि उसमें से एक या दो सिम्टम भी आप फील करते हैं तुरंत ही उसकी treatment करना ज़रूरी है। अब पार्ट बात करते हैं treatment पार्ट के बारे में। treatment में हम क्या करेंगे, तो जैसे मैंने बताया था हस्बैंड और वाइफ दोनों की treatment करनी पड़ेगी। प्रिवेंशन सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है treatment से भी ज़्यादा। आप वहाँ पे हस्बैंड और वाइफ दोनों अपने प्राइवेट पार्ट को अच्छे से वॉश कीजिए, सुबह में और रात में सोते समय, हर यूरिन के बाद भी अपने पार्ट को वॉश कीजिए। दूसरा, वहाँ पे वी वॉश इस्तेमाल करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन कंपलसरी नहीं है कि वी वॉश आप कंपलसरी पूरी लाइफ लॉन्ग इस्तेमाल करो ही। यदि आप नहाते समय प्लेन साबुन से भी अपने पार्ट को क्लीन करते हैं तो वहाँ पे इनफ है। लेकिन यदि बार बार इन्फेक्शन होता है, बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन रहता है, तो आप कुछ दिनों के लिए वी वॉश का इस्तेमाल कर सकते हैं। अंदर से कभी क्लीन नहीं करना है, उंगली डाल के क्लीन करते कि डीप क्लीनिंग करते हैं। अंदर से जो इन्फेक्शन है, जो डिस्चार्ज है उसको बाहर लेते हैं, ये सब नहीं करना है। अंदरूनी सफाई की आपको कभी ज़रूरत ही नहीं रहती है, वो सेल्फ क्लीनिंग पार्ट है आपका। तो अंदरूनी कभी सफाई नहीं करनी है, ना ही साबुन से ना ही किसी वो से, बाहरी भाग को अच्छे से सिर्फ साफ रखिए, हो जाएगा। और हस्बैंड को भी ध्यान में रखना है, दोनों को वहाँ पे इंटरनल जो हाइजीन है उसको मेंटेन करनी है। पेंटी दिन में दो बार चेंज कीजिए, सुबह में और रात में। और वहाँ पे यदि इन्फेक्शन होता है तो तुरंत ही उसकी treatment शुरू कर दीजिए। कभी-कभी ये होता है कि ये जो वजाइनल इन्फेक्शन है उसको यूरिन इन्फेक्शन, यानी कि वजाइनल इन्फेक्शन के साथ यूरिन इन्फेक्शन बहुत ही कॉमन है, मेल फीमेल दोनों में। तो यहाँ पर सिर्फ यूरिन की treatment कर देंगे, बात खत्म हो जाएगी, यूरिन में जलन खत्म, बात खत्म। लेकिन वो जो इन्फेक्शन ऊपर तक चला जाएगा तो दिक्कत करेगा, तो उसको जड़ से ख़त्म करना ज़रूरी है। तो उसके लिए बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन आप कौन सी लेंगे। तो होम्योपैथिक मेडिसिन जैसे मैंने बताया उसमें आपका क्या है सिम्टम उसके अनुसार सिलेक्ट होती है, लेकिन कॉमन है क्रियोजोट, मेडोरिनम, सेपिया, ग्रेफाइटिस, ये सारी मेडिसिन ऐसी है जो आपके इन्फेक्शन को ठीक करने में आपकी हेल्प करेगा। और यदि रिकरेंट इन्फेक्शन रहता है, देखो यदि आपको इन्फेक्शन है, प्लान कर रहे हैं, प्रेगनेंसी नहीं रुक रही है, ट्यूब बंद है, तो उन सब के लिए तो आप हमारी Telephonic अपॉइंटमेंट बुक करा लीजिए। उसकी डिटेल हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखी है, वहाँ पे Whatsapp पर सिर्फ इतना ही कहना है मुझे आपकी अपॉइंटमेंट चाहिए, मेरी टीम आपको आगे गाइड कर देगी। लेकिन यदि आप प्रिवेंटिव तौर पे एक काम करना चाहते हैं कि बार बार होता ही रहता है, होता ही रहता है, उसके लिए स्पेशली हस्बैंड और वाइफ वीक में एक बार मेडोरिनम वन एम का एक डोज ले ले, यानी कि हर संडे सुबह में वाइफ को भी दो बूंद ले लेनी है, हस्बैंड को भी दो बूंद ले लेनी है, फिर पूरा महीना कुछ नहीं। तीन महीने तक यदि आप लेंगे तो जो बार बार जिसको होता है, एक बार हुआ उसके लिए नहीं, बार बार होता ही रहता है, होता ही रहता है, उसके लिए तीन महीने का मेडोरिनम का कोर्स आप करेंगे, बहुत ही अच्छे से फ़ायदा मिलेगा आपको, रिकरेंस रेट आपके कम हो जाएंगे। बाकी आप वहाँ पे स्पेसिफिक treatment के लिए हमारी Telephonic अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। आप Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं। और यदि प्रेगनेंसी प्लानिंग में और कोई दिक्कत है आपको, ए एम एच हाई है या लो है, हस्बैंड की रिपोर्ट में कुछ दिक्कत है, ट्यूब बंद है, सिस्ट है, इन सब के लिए भी होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छे से वर्क करती है, तो उसके लिए भी आप हमारी Telephonic अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।